नमस्ते, welcome to Sangita fashion. आज मैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो इस Blouse design की sleeves design है। ये जो Blouse design है उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, अगर आपको पसंद आए तो क्लिक ज़रूर कीजिएगा। और इसकी साड़ी भी पैरेट कलर की बहुत खूबसूरत है, उसकी भी लिंक मैं नीचे दे रही हूँ। अब हम इस Blouse design की sleeves design बनाते हैं। sleeves design बनाने के लिए मेजरमेंट मैंने ये, ये पौने पाँच इंच का लिया हुआ है। ये मैंने सिलाई मार्जिन के साथ रखा है। सिलाई मार्जिन के साथ रखने की वजह से आपको अगर जितना sleeves की हाइट चाहिए वो उतनी हाइट से आप बना सकते हैं। वो भी सिलाई मार्जिन के साथ रखकर ही बनाइए। ये, ये अब पहले हमने sleeves को के और अस्तर के कपड़े के ऊपर एक टिप लगा दी थी। फिर उसके बाद इसको पलटी करके उसके ऊपर एक प्रेस टिप लगा रही हूँ। अब ये बाहर की साइड से हम एक और टिप लगाएंगे ताकि जब भी हम काम करें तो ये, ये, ये खुले ना या फिर इधर उधर ना जाए। फिर उसके बाद हम इस पूरे sleeves को पेपर के ऊपर ड्रॉ करेंगे। हमने इस, इसकी डिज़ाइन बनाने के लिए ये पेपर, पेपर का इस्तेमाल करेंगे, इसलिए पूरी sleeves को ड्रॉ कर रहे हैं। अब इसको हम कट कर लेंगे। इस पूरी sleeves की आकार को हमने पेपर पे उतारा है। आप ज़रूर देख लेना मैंने किस तरह से बनाया हुआ है। और फिर उसके बाद ये जो पट्टी ली हुई है, ये पट्टी डेढ़ इंच की है। डेढ़ इंच की पट्टी के साथ अब हम, हम इसकी नॉट बनाएंगे। नॉट बनाने के लिए मैं इस तरह से उसको दुमड़ कर और एक नॉट बना रही हूँ। आप फिर से देख लेना मैंने ये किस तरह से दुमड़ कर बनाई हुई है। और उंगलियों की मदद से अंदर की साइड से ये मैं ये कपड़े को इस तरह से अंदर डाल रही हूँ, वो भी देख लेना। और इस तरह से ये नॉट पूरी बना लेनी है। इसको आप अगर ऐसा आपको करने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही हो तो आप इसको पलटी करके भी बना सकते हैं। पलटी करके भी ये आकार बहुत खूबसूरत आ जाता है। फिर इसके बाद हम इस पेपर जो हमने पेपर लिया था उसको ड्रॉ करेंगे। तीन इंच का मैंने यहाँ पे निशान लगाया है, साइड भी तीन इंच का और इस साइड भी तीन इंच का। फिर उसके बाद इसको गोलाई में आकार देंगे। ये हमारे डिज़ाइन के लिए है, डिज़ाइन के लिए ही मैंने ये पेपर कटिंग कर लिए था। अब हम ये जो डिज़ाइन थी इसको कट कर लेंगे। इसी डिज़ाइन में हमें ये पूरी sleeves की डिज़ाइन बनानी है। ये इसको अब हम इस तरह से ये भी कर सकते हैं या फिर मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। तो या फिर हम इस तरह से भी ये जो नॉट है इसको लगा सकते हैं, इसको सेंटर तक कट कर सकते हैं, दोनों तरफ से हम इसको लगा सकते हैं। तो मुझे ये तरीका आसान लगता है तो मैं इस तरीके से हमेशा सेंटर की तरफ ही ले लेती हूँ ताकि सेंटर की तरफ से भी ही हमें काम करने में आसानी हो जाए। कोई भी काम हो जो करने में आसानी हो उसी टाइप से हमें काम करना चाहिए। अब देखिए इस तरह से बहुत आसानी से बन गया और फिर इसके ऊपर और इस तरह से सेट करके इन सभी नॉट्स को सेट करके इस तरह से टिप लगा लेनी है ताकि जब हम डिज़ाइन बनाए तो इधर उधर होके खुले नहीं और ये बाकी का भाग हम कट कर लेंगे। अब हम इसको वो पाइपिंग बनाएंगे। पाइपिंग बनाने के लिए भी मैंने डेढ़ इंच का कपड़ा लिया हुआ था। इसके ऊपर मैंने आज टिप ना लगाकर इसको थोड़ा सा बड़ा गोट के लिए ये डबल लिया हुआ है। डेढ़ इंच की पट्टी के साथ हम इसको डबल ले सकते हैं। फिर इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद इस तरह से दुमड़ कर हाथों से प्रेस करके ये ये गोट बना लेना है। ये पाइपिंग को प्रेस करते ही पाइपिंग बहुत अच्छी तरह से ये आ जाती है, इसके ऊपर सल भी नहीं आती है। तो इस तरह से ये पाइपिंग बना लेनी है। पाइपिंग बनाने के बाद आज हम इसके लिए डिज़ाइंस तैयार कर रहे हैं। ये मैंने ये दो बाय दो का चौकोर लिया हुआ है। आप इसी तरह से दो बाय दो का चौकोर लीजिए और चौकर और को इस तरह से त्रिकोण में डिज़ाइन बनाइए। मैंने ये इस तरह से ये डिज़ाइंस बना ली है दो फोल्ड के साथ, एक ऐसा और एक ये दो फोल्ड के साथ मैंने ये डिज़ाइन बनाई हुई है। ये डिज़ाइन पूरी जितने हमें चाहिए उतने आप इसको बना सकते हैं। डिज़ाइन के लिए जितने चाहिए उतने आप बना कर लेना। मैं आपको ये इतने दिखा रही हूँ, इतने डिज़ाइन के लिए तो चाहिए ये उतने ही मैं आपको दिखा रही हूँ। फिर इसको जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़ा की वजह से डिज़ाइन में ये अच्छी तरह से नहीं दिखता है। और फिर इसके बाद नीचे के साइड से उसको इस तरह से रखकर एक टिप लगा लेनी है। अगर आपको ये आ, मैंने जो इस तरह से डिज़ाइन बनाया है वो पसंद आ रहे तो सिर्फ वही आप रख सकते हैं, या फिर आगे जो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ इसके ऊपर आपको ऐसी डिज़ाइन पसंद आ रहे हैं तो ऐसे भी आप बना सकते हैं। आपको जैसे तरीके में ये डिज़ाइंस पसंद आ रहे आप उसी तरीके में अपना भी कुछ इसमें मिलाकर, अपना भी कुछ एक्स्ट्रा मिलाकर आप डिज़ाइन को वो कुछ अलग और भी रूप दे सकते हैं। मैंने ये डबल्स करके ये उसका लुक इस तरह से चेंज किया है। ये फिर उसके बाद हम ये पेपर जो है ये इसका पेपर निकाल लेंगे। पेपर निकालने के बाद ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा पेपर या फिर एक्स्ट्रा कपड़ा इसके ऊपर दिख रहा है उसको कट कर लेंगे। इस एक्स्ट्रा कपड़े को इस तरह से कट करने के बाद हम इसके ऊपर और एक और लेस लगाएंगे तो इसका लुक कुछ और ही आ जाएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ का ये इसको इस तरह से आकार को सेट करके उसके ऊपर एक और टिप लगा लेनी है। अगर आपको जितना पैक चाहिए उतने हिसाब से आप टिप लगा सकती हैं। और फिर इसके ऊपर इस तरह से एक लेस लगाने से इसका आकार बहुत ही खुलकर और लुक चेंज हो जाता है। ये रेडीमेड लेस जो है वो किसी भी डिज़ाइन का लुक चेंज कर देती है। और इसको इस तरह से फिट करके ऐसे डिज़ाइन बना लेने। अगर आपको मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।